Hello friends, मैं हूँ Anjali and welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिसकस करने जा रहे हैं कुर्तियों के बारे में. तो कुर्ती बहुत ही beautiful dress है जिसने भी इसकी रचना की थी, जिसने भी से invent किया था. मैं उसे बहुत बहुत thank you कहूंगी. क्यूंकि कुर्ती एक ऐसी dress है जिसे की आप कई event पे बिना event के daily lifestyle में कभी भी पहन सकते हैं. आप इसे daily use में पहनिए, office wear में पहनिए, just friends के साथ get together के लिए जाना है, वहाँ पहन लेजे. तो basically आप इसे casually, party wear, formally हर तरीके से पहन सकते हैं. तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कौन सी वो 5 style की कुर्तिया हैं, जो की आपके wardrobe में जरूर होना चाहिए. So that आपको कुर्ती के different different तरीके, different different event में पहनने के लिए मिलें. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो. तो सबसे पहला style है अनारकली कुर्ती. तो सबसे ज़ादा elegance और grace अनारकली कुर्ती में आता है. यह जितना stylish लगता है, उतना ही traditional भी लगता है. आप इसे trouser pants के साथ pair कर सकते हैं, धीली धीली फ्लेर वाले plazos के साथ आप इसे pair कर सकते हैं, legging के साथ और even अपनी skirts के साथ भी आप इससे pair कर सकते हैं. बहुत ही graceful और elegant dress है यह. तो इसे आप casually, formally, party wear हर तरीकों से पहन सकते हैं. आप इसे अगर cotton fabric में पहनेंगे, तो आप इसे daily wear के लिए office जाते समय या फिर college going girls इसे normal days में पहन सकती हैं. और अगर आप इसे party wear पहनना चाते हैं, तो इसे आप embroidery में लीजिए, silk fabric में, georget में, chiffon में, बहुत तरीके के fabrics में आते हैं. तो different different type के अनारकली कुर्ती आती हैं, knee length, पूरा floor length तक, mid length तक, कई तरीके के lengths में आती हैं, तो आपके उपर depend करता है, आपको कौन सी पसंद है, बट जो भी पसंद हो, लेकिन अनारकली कुर्ती आपके wardrobe में जरूर होना चाहिए. Okay, second style is अंग रखा style, तो अंग रखा style बहुत ही royal और sophisticated style कुर्ती है, इसे आप casually, formally और party wear हर तरीकों से पहन सकते हैं, यह वो कुर्तियां हैं जिने की आप different different occasions में पहन सकते हैं, daytime, night time, हर time पे आप इसे carry कर सकते हैं, इसे आप pair कर सकते हैं, trouser pants के साथ, plazos के साथ, leggings के साथ, ब beautiful जुमकास के साथ, अगर आप इसे party wear के लिए पहन रहे हैं, और अगर आप इसे office wear के लिए daily wear के लिए पहन रहे हैं, तो छोटे छोटे studs पहनिए, छोटी सी chain पहनिए, and you are good to go, तो अंग रखा style कुर्ती जरूर होना चाहिए आपके wardrobe में, next style है asymmetrical कुर्ती, asymmetrical कुर्ती जो होता है कुर्ती का वो बराबर नहीं होता है, तो इसमें जो कुर्ती का bottom होता है, वो high low होता है, या फिर जो side की trails होती है, वो नीचे की तरफ गिरते वे होती है, तो different different styles में आते हैं, या तो left side उपर होता है, right side नीचे होता है, और उसमें frills होते हैं, तो asymmetrical कुर्ती अगेन इस कुर्ती को भी आप अपने डेली वेर और पार्टी वेर, फॉर्मल वेर हर तरीके से यूज कर सकते हैं अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल्स हैं तो इस तरीके की ट्रेंडी और स्टाइलिश कुर्तीयां आपके डेली वेर में ऐड़वन करेंगी और party wear में आप इसमें chiffon, silk या फिर satin में आप अगर asymmetrical kurtis बनाते हैं with lots of flare तो बहुत ही beautiful look देता है ओके, so next style is short kurtis, तो short kurtis वो जो की thigh length होती है या फिर घुटनों से उपर होती है उन्हें हम short kurti के category में रख सकते हैं तो short kurtis में भी बहुत सारी variety आपको मिल जाएंगी आपको बंद गले के साथ जिसमें की Chinese collar हो और या फिर जिसमें peplum top टाइप का हो जिसमें खुब सारा घेर होता है chiffon के मिल जाएंगे आपको जो की flowy fabric में होगा short kurtis with lots of embroidery मिल जाएंगी आपको तो उसमें भी बहुत सारी varieties हैं और बहुत लोग इसको पहनना पसंद करते हैं क्योंकि इसका simple सा reason है कि इसे आप अपने denims के साथ pair कर सकते हैं और बहुत ही casually आप इसको carry कर सकते हैं daytime में इसको use करना बहुत ही handy होता है especially college going girls के लिए बहुत जादा इसमें efforts लगाने नहीं पड़ते हैं बट साथ में ही यह बहुत comfortable और stylish लगता है short kurtis को भी आप different different चीजों के साथ style कर सकते हैं आप इसे शरारा के साथ पहन सकते हैं गरारा के साथ पहन सकते हैं अगर आप इसमें थोड़ा सा embroidery या फिर कोई work करा लें तो तो कोई भी आप night party या wedding में इसे carry कर सकते हैं short kurtis को आप पटियाला सलवार के साथ पहनिए बहुत ही smart look आता है and yes western और ethnic look के लिए आप इसे denim के साथ पहनिए नीचे जुतियां डालिए और जुंकियां डालिए बस आपका एक beautiful सा Indian ethnic look तयार है fifth one is कुर्ती with jackets तो कुर्ती with jackets का मतलब है like आप अंदर की तरफ एक कुर्ती पहनते हो फिर उपर की तरफ से आप jacket डालते हो तो ये jacket long jackets होते हैं बिलकुल कुर्ती के length के या कुर्ती से लंबे भी होते हैं तो ये एक बहुत ही beautiful look देते हैं लेरिंग हो जाती है अंदर की कुर्ती आप different color की पहनिए और उपर की तरफ उससे contrast color में आप jacket लीजिए या फिर patterns आप change कर लीजिए दोनों fabric के तो भी ये बहुत ही beautiful और elegant look देता है कुर्ती with jacket style बहुत ही beautiful style है इसे आप trouser pants के साथ pair कीजिए इसे आप leggings के साथ pair कर सकते हैं इसमें भी आपको कई तरीके की variety मिल जाएंगे like straight cut कुर्ती में भी आपको jacket style मिल जाएगा अनारकली style में भी jacket के साथ कुर्ती अवेलिबल होती है A-line कुर्ती भी with jacket होती है बहुत ही elegant और graceful look आता है और बहुत stylish लगता है इने भी आप different different occasion में style कर सकते हैं like daytime पर अगर आपको पहना है तो आप cotton की और बहुत light fabric का आप use करें और इसी में अगर आप थोड़ा सा velvet या फिर silk या chiffon या satin यूज करते हैं With दुपट्टा या Without दुपट्टा ये style बहुत ही smart लगता है So friends ये था मेरा आज का वीडियो जिसमें की मैंने आपको पताया वो कौन सी 5 style की कुर्तियां आपके wardrobe में आपकी कुर्ती collection में जरूर होनी चाहिए जिससे की आपकी कुर्ती collection और versatile हो जाए और आपको बहुत सारे options मिल जाए different different occasion में different different outfit create करने के लिए I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को like करिए, comment करिए, मेरे चानल को जरूर subscribe करिए and yes, please मुझे Instagram में भी follow करें, ये है मेरी Instagram handle ID, please follow me there also मैं आप से मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye and take care